स्वागत है आपका मित्र। संस्कार विधि में महर्षि कहते हैं जितने उत्तम कर्म किए जा सकते हैं इस दुनिया में, उन सब में सबसे श्रेष्ठ है ब्रह्मचर्य। आयुर्वेद में इस महान तपस्या को जीवन का आधार माना गया है। तीन स्तंभ बताए गए हैं, आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य। ये तीन चीजों पर हमारी जिंदगी ऐसे टिकी हुई है कि अगर इनमें से एक भी बिगड़ता है तो जीवन बर्बादी की तरफ जाने लगेगा। महर्षि आगे कहते हैं कि ब्रह्मचर्य नाश करने वाला महादुख सागर में डूब जाता है। अब देखिए दोस्तों, जो माता-पिता अपने बच्चों को लेकर परेशान रहते हैं कि उनका बेटा बिगड़ गया, किसी के चक्कर में फंस गया होगा, लेकिन इसको अगर गहराई से समझें तो पाएंगे कि इसमें उस लड़के का कोई दोष नहीं है। अगर उसे समय रहते ब्रह्मचर्य के महत्व के बारे में बता दिया जाता तो कभी उसकी हालत ऐसी ना हुई होती। चलिए अब साइंटिफिक तरीके से भी समझ लेते हैं क्यों ब्रह्मचर्य नाश हमारे उत्साह, पराक्रम, साहस और कॉन्फिडेंस के नाश का भी कारण बनता है। होता यह है कि लंबे ड्यूरेशन तक अश्लील चीजें देखने से हमारे जो डोपामिन रिसेप्टर्स हैं वो कम होने लगते हैं, यानी अब रिवॉर्ड सर्किट आसानी से शुरू नहीं होगा और होने से भी इसको कंट्रोल करना काफी मुश्किल होगा, जिस कारण आप इंपल्स कंट्रोल खोते हो और आसानी से ग्रेटिफिकेशन डिले नहीं कर पाते, और जिस चीज को लेकर मन में क्रेविंग उठेगी ना, आप उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिलेगा जो नशा करते हैं, और जहां आपने सेल्फ कंट्रोल खो दिया वहां आपका कॉन्फिडेंस गिरेगा, जरूरी काम को टालने की आदत लगेगी, बहुत शर्मिला और अजीब स्वभाव हो जाएगा। और फिर देखना कोई काम आप कर रहे हैं तो उसमें ध्यान लगाना काफी मुश्किल हो जाएगा, बार-बार मन भटकेगा। इसलिए जब कोई मित्र कहते हैं ना कि ब्रह्मचर्य के बाद उनकी जिंदगी बदल गई है, तो उनकी बातों में गहरी सच्चाई है। आपको आश्चर्य हो सकता है जानकर कि ब्रह्मचर्य हमारे लिए कितना जरूरी है। चलिए हम और आप इसके बारे में साथ में मिलकर सोचेंगे। सवाल यह है कि इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली ऊर्जा कौन सी है? सोचा आपने? यह है जीवन को आगे बढ़ाने की ऊर्जा। इसे लाइफ फोर्स एनर्जी भी कहते हैं, जिसमें वो शक्ति है कि एक नई जिंदगी को बना सके। और एक इंसान होने के नाते ये जो मानव शरीर है जो आपके पास अभी है, ह्यूमन अपने आप में सबसे प्रमुख प्रजाति है इस दुनिया की, सबसे डोमिनेंट और सबसे एडवांस्ड है इंसान। एक दूसरे इंसान के पैदा होने के पीछे उसी एनर्जी का तो हाथ है। सोच कर देखें कितना बड़ा कारण है अपनी ऊर्जा को बर्बाद ना करने का। हमने यूज किया है बर्बाद वर्ड। पीढ़ी को आगे बढ़ाना जरूरी है। एक वक्त आएगा उसका भी सिचुएशन होगा, लेकिन उससे पहले इसकी रक्षा करना जरूरी है। फिर आप देखिएगा कैसे जिंदगी बदलती है। लेकिन इस प्रोसेस में एक बार गलती हो या सौ बार, बस हार मत मानना, क्योंकि सौवीं बार हारने पर आपके पास एक्सपीरियंस तो होगा ही, कितने आगे बढ़ चुके होंगे आप। सौ बार सौ अलग अलग तरह से आप कारण पता लगा पाएंगे कि इंसान गलती क्यों कर बैठता है। यह अनुभव पहले दिन नहीं था, आपने सीखा इतना कुछ। अगर हम साथ में मिलकर ब्रह्मचर्य पालन करते रहे तो हम में से कोई नहीं हारेगा, एक व्यक्ति भी नहीं हारेगा। या तो हम जीतेंगे या फिर हम सीखेंगे। स्वागत करते हैं हम आपका एक साल ब्रह्मचर्य के लिए। उसका हर दिन का अपडेट आपको मिलता रहेगा हमारे telegram चैनल पर, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वहां पर आप Illuminati Show लिखकर सर्च भी करेंगे तो आपको मिल जाएगा। आज इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।